बम बम बोले आज हम और हमारी मम्मी जा रहे हैं पचौमी मंदिर यह फरीदपुर में लगता है यह मंदिर बहुती जदा फ्वेमस है और रास्ने में हमें दिख रहे हैं बहुत सारे काबड़ यह और यह देखिए भी दूती और बारिश होने लगी है हलकी हलकी जैसे जैसे हम मंदिर की और बढ़ते जा रहे हैं बारिश और तेज होती जा रही है और मंदिर आने ही वाला है और मंदिर आगया और देखिए कितने जड़ा श्रुदा धालो और ये देखिए यहाँ पर बच्चों के लिए खिलाने मिल रहे हैं और भाईया पानी अटा रहे हैं भर गया है जो यहाँ पर मेला लगता है सारी चीजें यहाँ पर मिलते हैं यहाँ पर बहुत भक्त आते हैं बहुत ज्यादा भीड़ होती हैं सावन के समय पर और आज यहाँ पर जितनी भीड़ होती है उसकी आदी भीड़ है क्योंकि रिक्षा वगरा नहीं जा पाता क्योंकि भीड इतनी ज्यादा हो जाती है आप देख सकते हैं यहां से चल कर कितनी दूर जाना है यहां से महां तक कि इतनी दूरी है जो की भी मैंने आपको दिखाई बम बम हो ले हम जल्दी पहुँचने वाले हैं रगवान जी के पास दर्शन करेंगे आपको भी दर्शन कराएंगे तो यहां पर प्रशाद मिल रहा है अब हम यहां से प्रशाद लेंगे अब मंदिर कुछी दूरी पर है पास में ही आ गये हैं मंदिर के जैसे जैसे हम मंदिर के पास पहुंच रहे हैं वक्तिजनों की बीज़ बढ़ती जा रहे हैं यह यहाँ पर अंकल छोटे-छोटे से गमले बेच रहे हैं हम आ गए हैं मंदिर के गेट के पास और बस पहुंचने बाले हैं कुछी सेकेंड और अब हम आ गए हैं मंदिर के गेट पे और अब हम प्रवेश करेंगे मंदिर की अंदर अब कुछी देर में हमें बोले बाबा के दर्शन हो जाएंगे अम बिलकुल केट पर खड़े हैं बस अंदर प्रवेश करने को मिलेगा और बोले बाबा के दर्शन हमें मिल जाएंगे बोलिये बम बम बोले ओ नमा शेवाश ये देखिए सबी लोग बोले बाबा को जल चड़ा रहे हैं पूजार चुना कर रहे हैं लीजिए हमें दर्शन हो गए बोले बाबा की चेश और अब हम गेट से बाहर निकल आए हैं यहां से निकल कर थोड़ा सा आगे चल कर बारा शिवलिंग हैं जिनके की अभी हम दर्शन करेंगे आदे हैं हम अब बारा शिवलिंग जी के पास आप भी दर्शन कर लीजिए अभी दो शिवलिंग जी के दर्शन अब कर पा रहे हैं आप भी कर लीजिए लेकिन बाकी शिवलिंग जी की दर्शन होना बहुत मुश्किल है बहुत थीर है तो हम अभी जा रहे हैं यहां से क्योंकि विडियो बनाना आसान नहीं है दूर से ही दर्शन कर पा रहे हैं सभी आप भी दूर से ही दर्शन कर लीजिए यहाँ पेड़ है, यहाँ पर भी सबी लोग बेल पात्री बगएरा चड़ा रहे हैं मानमिताओं के हिसाब से यह फ्रूजनिय माना जाता है और अब यहाँ से पूजा अर्चना करने के बाद हम मंदिर से बाहर निकलेंगे और उसके बाद में हम आपको दिखाएंगे यहाँ पर जो मेला लगा हुआ है जूले बगएरा सारी चीज़ें यहाँ पर बहुत बड़ा मेला लगता है तो वीडियो में बने रहे और मन में बोलते रहे बम बम बोले ओम नम शिवा अब हम मंदिर से बाहर निकल रहे हैं और यहाँ पर गेट से उतरते समय काफी लोगों के पास नाग देबता होते हैं जो की पालतु होते हैं आप उन्हें इस परष कर सकते हैं अपने कले में धारन भी कर सकते हैं और पालतु बंदर भी होते हैं जिनने देखकर बहुती अच्छा लगता है हम अभी आपको दिखाएंगे अगर विडियो बना सके यह देखिए यहाँ पर यह देखिए इनके गले में नाग देपता है और बो देखिए बहाँ पर बंदर बैटे हुए यह देखिए दो पालतु बंदर मेले का पूरा भी हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पर फोटो शुटिंग के लिए यहाँ पर आप फोटो किचा सकते हैं काफी सारे लोग यहाँ पर फोटो किचाने के लिए खड़े हुए भी हैं देखिए एक नकली शेर भी है यहाँ पर बहुत ही विशाल मेला लगता है यहाँ पर देखिए फोटो खिचे हुए हैं जो कि लोग खिचवाते हैं और यहां पर देखें खिलॉने वगएरा मिल रहे हैं चूड़ीयां गेरा मिल रहे हैं और बारिशीद कें से हमारे पैर खंदे हुगए हैं मिट्टी पूरी लग गेई पैरों में और ये धी बच्चे जूल जूल रहे हैं जूले बहhhhh झाव वाला जूला है जंपिंग वाला जूला है यहाँ पर देखे भगवांजी के मूरत मिल रही है मम्मी भी एक शिवलिंग लेंगी यहाँ से पिछली बार भी हम ले गए थे वो खंडे तो गए हैं यह मम्मी अब दूसरी लेंगी उसकी विडियो हम बना कर अपलोड करेंगे जब हम शिवलिंग जी की स्थापना करेंगे हमने यह वाली शिवलिंग जी ले ली है यह मेले में अब और आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं यहाँ पर क्या-क्या मिल रहा है यह यहाँ पर देखिए रोटी बनाने वाले पटे मिल रहे हैं और धोलक भी मिल रही है चोटी-चोटी और यहाँ पर भगवान जी की और भी मूरत है और यहाँ पर मिट्टू-मिट्टू जलेवी और पेठा और मम्मी को पेठा बहुत पसंद है तो मम्मी पेठा खरीद रही है और यह पानी पूरी चामीन, मोमो, सब कुछ मिल रहे है पकोडी बगएरा, मिर्च, सब कुछ और अब हम पूरा मेला घूम चुके है और अब हम जा रहे हैं खर बोलिये बम बम बोले ओम नमाज शिवाए हर हर शमू मंदिर के एंड में यहाँ पर भंडारा भी लगा हुआ है और हम अपने घर के उर आगे बढ़ रहे हैं जैसे ही हमें आटो मिल जाएगा थोड़ा सा आगे बढ़ के अपने घर चले जाएंगे और यहाँ पर अभी हमें कावणियों की चबी भी देखने को मिल गई है क्योंकि कुछ कावणियों यहां से जल उठाते हैं अबम चड़ाते हैं और यहाँ पर कावणियों का एक और ग्रूप हमें देखने को मिल जिसमें की गौरा माता और शिब जी की छाकी भी है आखों को आनद की प्राक्ति हो गई और दीजे हमें आटो भी मिल गए अब हम जा रहेंगा मिलेंगे आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए बम बम बोले